उत्त्राखन की हसीन वादिया हमेशा से ही प्रियाटकों के लिए आखर्शन का केंद्र रही है देव भूमी की खुपसूरती भी बड़े परदे परचा रही है और साथ ही फिल्म निर्माता निर्देशकों को भी अपनी ओर खीच रही है रामतेरी गंगा मैली जैसी हिट फिल्म की शूटिंग उत्तरकाशी के हर्शिल में होई थी आज अमिताम बचन से लेकर अक्षे कुमार, अजे देवगन, शाहित कबूर, जौन इबराहिम जैसे फिल्में सितारों की फिल्म यहां शूट हो चुकी है कबीर सिंग, बाटला हाउस, कश्मीर फाल, शिवाई, गुडबाई, कटपुतली जैसी फिल्मों की शूटिंग उत्तराखन में हो चुकी है जादा से जादा फिल्म निर्माता निर्देशक उत्तराखन में फिल्म शूटिंग के लिए आए और इसके लिए प्रदेश सरकार ने सिंगल विंडोस सिस्टम लागू किया है इसके जर्ये प्रदेश के किसी भी जले में महस दो दिन में ही शूटिंग की अनुमती मिल जाती है इसके तहर्ट फिल्म की 55 प्रतिशत शूटिंग उत्तराखंड में होनी पर उत्पादर लागत का 30 प्रतिशत या 1.5 करोड रुपे का नुदान दिया जाता है शूटिंग के दुरान केम वीन और जीम वीन के गेस्ट हाउस में भी छूट दी जाती है अब तक उत्तराखन राज में करीव छोटी बड़ी 800 के आसपास फिल्मों की शूटिंग हो चुकी है उत्तराखन फिल्म निर्माता नरदेशकू की पहली पसंद बनता जा रहा है यही वज़े रही है कि उत्तराखन को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट अवार्ड भी मिल चुका है उत्तराखन को औरसर पिराश्च ये फिल्म पुरुसकार के अंतरगत Most Film Friendly Special Mention प्राप्थ हुआ है प्रदेश सरकार ने निर्माताओं को हर संभव सुवधा देने के लिए जो नीती बनाई है वो कारगर साबित हो रही है इसके अलावा स्थाने फिल्मों के निर्मान के लिए प्रुट्साहित कर रही है इसके लिए सबसीडी का भी प्रावधान किया जा रहा है राज्य सरकार उत्तराखन में Film City बनाने की दिशा में भी काम कर रही है इसके लिए दिहरादून में Film City के लिए जमीन भी तलाशी जा रही है